नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Isometric व्यू का कुछ ऐसा प्रॉब्लम जिसको सॉल्व करने के बाद आपको फील होगा कि वाकई में Isometric व्यू हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। I hope आप लोग सभी पिछले लेक्चर को देख के आए होंगे। अगर वो सारा लेक्चर आपने देखा है पिछले, तो उसके बाद जो अभी हम करने जा रहे हैं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला होगा। जो भी स्टेप हम बताएंगे बस वो स्टेप को आपको फॉलो करते रहना है। तो आइए हम लोग पहले समझते हैं पहला प्रॉब्लम। फर्स्ट प्रॉब्लम में देखिए यहाँ पे ऑर्थोग्राफिक व्यू आपका दिया हुआ है। ऑर्थोग्राफिक व्यू मतलब फ्रंट व्यू और टॉप व्यू दिया हुआ है। अब फ्रंट व्यू और टॉप व्यू यहाँ पे दिया हुआ है, तो इस प्रोजेक्शन से Isometric projection हमें ड्रॉ करना है। तो वो कैसे ड्रॉ करेंगे वही चीज़ आज हम लोग सीखने वाले हैं। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले एनालाइज करना होगा कि जो फ्रंट व्यू है वो किस प्लेन में होता है। तो आपको पता है front view always in vertical plane and top view is always in horizontal plane. तो ये आपको सभी पता है कि फ्रंट व्यू वर्टिकल प्लेन में ड्रॉ करेंगे और टॉप व्यू हॉरिजॉन्टल प्लेन में ड्रॉ करेंगे। तो उसके बाद हम लोग आइए Isometric व्यू ड्रॉ करते हैं। तो सबसे पहले पहला स्टेप ये है कि जब भी Isometric व्यू ड्रॉ करेंगे तो हॉरिजॉन्टल प्लेन पहले लेंगे। तो हॉरिजॉन्टल प्लेन कैसे लेते हैं, तो वो आपको पता है कि दो लाइंस इक्वली इंक्लाइंड लेते हैं और दोनों लाइन का इंक्लिनेशन 30 डिग्री और 30 डिग्री होता है, ये आपको पता है। अब उसके बाद यहाँ तक करने के बाद अब क्या करेंगे कि ये जो आपका डायमेंशन दिया हुआ है यानी कि टॉप व्यू, तो ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में जितना इसका लेंथ है उतना कट करेंगे, यानी कि कंपास से इसको मेज़र करेंगे और इस सेंटर से रख के इसको कट कर लेंगे। तो उसको कट कर लेंगे। फिर इसका ये वाला साइड दूसरा साइड इस एक्सिस पे आएगा तो इसको कट कर लेंगे। इतना करने के बाद अब सेम लेंथ इतना जित जिस इत, इसका जितना लेंथ होगा उतना ही लेंथ हम इसको ले लेंगे और जितना लेंथ इसका होगा उतना ही लेंथ इसको लेके कट कर लेंगे और दोनों एक दूसरे के पैरेलल होगा, ये दोनों पैरेलल होगा और ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल होगा। तो सबसे फर्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, हॉरिजॉन्टल प्लेन ड्रॉ करना है और हॉरिजॉन्टल प्लेन के दोनों एक्सिस पे इसके दो साइड को रखेंगे। अब दोनों साइड का जो भी लेंथ होगा उस लेंथ को यहाँ पे रख दिए। तो बॉटम वाले को मान लीजिए यहाँ पे रख लिए, तो ये जो आपका वर्टिकल वाला लाइन दिख रहा है ये आपको यहाँ पे रख दिए। अब पैरेललोग्राम इससे बना लीजिए। पैरेललोग्राम बनाने के बाद ये आपका टॉप व्यू का प्रोजेक्शन जो यहाँ पे दिख रहा है उसका Isometric व्यू हम ड्रॉ कर लिए। फर्स्ट कंडीशन ये है। अब देखिए ये क्या है इसका, अगर हम इसको लेंथ मानेंगे तो ये इसका विड्थ हो जाएगा और स्वाभाविक है ये विड्थ होगा तो फ्रंट व्यू में थिकनेस दिखेगा तो ये इसका थिकनेस हो जाएगा, ये इसका लेंथ हो जाएगा, ये इसका हम विड्थ माने, ये एल लेंथ माने और ये थिकनेस हो जाएगा, है ना। तीनों डायमेंशन दो व्यू में हम लोग देख सकते हैं, एक व्यू में दो ही डायमेंशन दिखेगा। तो अब देखिए हम तो लेंथ तो ड्रॉ कर चुके हैं, विड्थ ड्रॉ कर चुके हैं, थिकनेस नहीं दिए हैं। तो थिकनेस आपको देना है। तो थिकनेस देने के लिए बस आपको ये ध्यान रखना है कि तीसरा Isometric एक्सिस क्या होता है। तो आपको पता है तीसरा Isometric एक्सिस ये वर्टिकल लाइन होता है। तो वर्टिकल लाइन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे तो वर्टिकल लाइन नीचे भी कर सकते हैं, ऊपर भी कर सकते हैं। तो हम लोग जनरली क्या करते हैं, ऊपर करेंगे, ठीक है, कि ड्रॉ करने में आसान हो। तो सबसे पहले सभी कॉर्नर पे वर्टिकल लाइन हमने ड्रॉ कर दिया, क्योंकि जब ये फ्रंट व्यू और टॉप व्यू देखोगे तो इसका थिकनेस कितना है, टेन एम एम। तो टेन एम एम का लाइन लेके वर्टिकल ड्रॉ हम कर दिए सभी कॉर्नर पे। अब उसके बाद सभी कॉर्नर पे ड्रॉ करने के बाद अब सभी एंड को एक दूसरे से मिला दीजिए। जब सभी एंड को एक दूसरे से मिला देंगे तो ये हमारा Isometric projection बन के आ जाएगा। तो सभी एंड को एक दूसरे से मिला दे रहे हैं। अब देखिए ये चारों एंड को मिला दिए और ये आपका Isometric व्यू बन के तैयार हो गया। और जो भी काम अभी हम लोग रेड पेंसिल से कर रहे हैं वो आपका टू एच होगा। तो टू एच यहाँ पे यूज़ कर रहा है। पहला काम यही करना है कि टू एच से पहले हम लोग Isometric व्यू ड्रॉ करेंगे। अब आएंगे, क्या यही हमारा एक्चुअल है? तो एक्चुअल ये है, लेकिन वाकई में जो हमें एज दिखता है उस एज को एच बी से हम डार्क करते हैं। तो एच बी से डार्क करना है तो एच बी से कैसे डार्क करेंगे, तो जो फेस आपको दिख रहा है तब बताइए Isometric व्यू में हमें कितना फेस दिखता है, तीन फेस, क्योंकि जब पीछे वाले पोर्शन को उठाते हैं तो ये एक्सिस, ये एक्सिस और ये एक्सिस इक्वली इंक्लाइंड होता है, यानी कि ये वाला जो कॉर्नर होता है ये तीनों एक्सिस हॉरिजॉन्टल से इक्वल इंक्लाइंड होता है। तो यहाँ पे ये भी फेस दिखेगा, ये भी फेस दिखेगा, टॉप वाला भी फेस दिखेगा। तो टॉप वाला फेस दिखेगा, that means हम लोग एच बी पेंसिल से टॉप वाले लाइन को ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे टॉप वाले लाइन को एच बी पेंसिल से ड्रॉ कर देंगे, क्योंकि ये टॉप वाला फेस दिखेगा। अब क्या ये वाला फेस दिखेगा और ये वाला फेस दिखेगा, that means ये वाला एज दिखने वाला है, ये तीनों एज दिखेगा। ये एज आपको बैक साइड में चला जाएगा, इसलिए ये एज नहीं दिखेगा, तो इसको हम लोग डार्क नहीं करेंगे। तो सिर्फ यही तीन एज को हम लोग डार्क किए, ठीक है, क्योंकि ये एज जब ऊपर से देखेंगे तो ये फेस जो है ये कवर कर लेगा, और जब ये फेस कवर कर लेगा that means वो एज नहीं दिखेगा, तो उसको टू एच से एज इट इज़ छोड़ देंगे। या मिटाना है तो मिटा सकते हो, या डैश थिक लाइन देना है तो वो भी दे सकते हो, लेकिन हमें उतना देने की ज़रूरत नहीं, वो टू एच ही छोड़ देंगे। अब वर्टिकल जो एज दिख रहा है उसको हम लोग ड्रॉ कर लिए। अब नेक्स्ट ये वाला एज हमें दिखेगा यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि ये पूरा फेस दिख रहा है तो ये चारों एज दिखेगा, इसका भी पूरा फेस दिख रहा है तो ये भी चारों एज दिखेगा। तो इस ढंग से जब हम लोग ड्रॉ करेंगे तो ये आपका एक्चुअल व्यू ड्रॉ होके आ जाएगा, Isometric व्यू। अब व्यू हम लोग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसका एग्जैक्ट लेंथ लेके ड्रॉ कर रहे हैं। अब इसी में इसका Isometric projection हमें पूछता तो Isometric लेंथ लेके इसको हम लोग ड्रॉ कर लेते, तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता। अब रही बात डायमेंशनिंग की, तो वो आपको पता है डायमेंशनिंग कैसे करना है, तो जो भी साइड दिया हुआ है उसको डायमेंशनिंग इस ढंग से कर देना है। तो ये आपका फर्स्ट प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो हमेशा ये ध्यान रखना है कि फ्रंट व्यू में क्या है, टॉप व्यू में क्या है, और हमेशा टॉप व्यू से स्टार्ट करेंगे क्योंकि टॉप व्यू हॉरिजॉन्टल प्लेन पहले ड्रॉ करेंगे और वर्टिकल प्लेन ऑटोमेटिक ड्रॉ होके आ जाएगा जब हम लोग वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे तो, ठीक है। तो इस ढंग से हमारा ये फर्स्ट प्रॉब्लम जो है कंप्लीट हुआ। अब आइए हम लोग देखते हैं दूसरा प्रॉब्लम इसी के साथ, कॉमन प्रॉब्लम है। अब देखिए इसी को हम डायग्राम को क्या कर रहे हैं कि जो इसका फ्रंट व्यू था उसका टॉप व्यू कर दिए, जो टॉप व्यू था उसका फ्रंट व्यू कर दिए। ये आपका isometric projection, sorry orthographic projection है। अब यहाँ पे फ्रंट व्यू एक बुक का एग्जाम्पल ले सकते हैं कि वही बुक था, इसको पहले हम क्या रखे थे, ऐसे हॉरिजॉन्टल के पैरेलल रखे थे बुक को। अब दूसरे प्रॉब्लम में क्या हुआ कि वर्टिकल के पैरेलल रख लिए, तो स्वाभाविक है वर्टिकल के पैरेलल रखेंगे तो फ्रंट व्यू में पूरा पेज दिखेगा और टॉप व्यू में सिर्फ साइड दिखेगा, तो इसीलिए हम लोग का ये प्रोजेक्शन चेंज हो गया। तो ये चीज़ आपको ऑर्थोग्राफिक में अच्छा से समझ में आ चुका होगा, इसलिए इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। डायग्राम क्वेश्चन में ये दिया रहेगा, इसको समझने की बस ज़रूरत है कि आखिर है क्या, और फिर इससे ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो बस डायग्राम हम देख लेंगे कि क्या हमें दिया हुआ है, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो अब आइए इसका Isometric व्यू हम लोग ड्रॉ करते हैं।
सेम फिगर है, सिर्फ हम लोग चेंज किए, इंटरचेंज किए। तो अब ये कैसे दिखेगा, तो क्योंकि ये वर्टिकल के पैरेलल है इसका पेज, यानी कि जो हमारा कवर पेज कह सकते हैं, ये एकदम वर्टिकल रखे हुए इस बुक को, तो यहाँ पे फ्रंट व्यू स्वाभाविक है पूरा पेज साइज का दिखेगा और टॉप व्यू सिर्फ, अ, जो साइड में से दिखता है टॉप से, बस उतना पोर्शन ये दिखेगा। ठीक है, तो अब आते हैं पहले हॉरिजॉन्टल प्लेन ड्रॉ करते हैं। अब वही कंडीशन, इसका पहले लेंथ बताइए, ये लेंथ है और ये विड्थ है और ये थिकनेस या हाई हाइट कह सकते हैं इसमें, है ना, ये एच है। तो लेंथ इसको कट कीजिए, विड्थ इसको कट कीजिए, किसी को कर सकते हैं क्योंकि ये लेंथ लिए तो विड्थ ये वाला लेते हैं ना, तो ये लेंथ ले लिए, ये विड्थ ले लिए, ज़रूरी नहीं आप इधर से भी ले सकते हो लेंथ विड्थ और इधर से भी जा सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं होगा, इधर से भी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि इधर से करेंगे तो फिर उसके ढंग के, उसके अकॉर्डिंग किया जाएगा। तो ये प्लेन हम ले रहे हैं और ये साइड ले रहे हैं, ये दोनों साइड को लेंगे तो इसको यहाँ पे कट किए, दूसरा को यहाँ पे कट कर लिया और फिर जिसका इतना लेंथ है उसके पैरेलल ड्रॉ कर दिए, इसका जितना लेंथ है उसके पैरेलल इसको ड्रॉ कर दिए। तो ये आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन में इसका बेस यानी कि प्लान ड्रॉ होके आ गया। तो इस ढंग से हम लोग पहले डैश लाइन लगाएंगे, यानी कि इसके लेंथ के अकॉर्डिंग इसको कट करेंगे, ये वाला लेंथ, और इस लेंथ के अकॉर्डिंग ये वाला लेंथ कट किए, इस एक्सिस पे ही जाके कट करना है और फिर इसी एक्सिस के पैरेलल दो लाइन ड्रॉ करेंगे तो ऑटोमेटिक ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बना लेगा। ठीक है, तो इस ढंग से भी कर सकते हैं या एग्जैक्ट लेंथ लेके भी हम लोग कर सकते हैं। तो जनरली हम लोग पैरेलल तुरंत कट कर लेते हैं, एक बार मेजर इसको और इसको सिर्फ कर लीजिए, फिर इसको पैरेलल ड्रॉ कर दीजिए, इसके पैरेलल ड्रॉ कर दीजिए, तो दोनों लाइन पैरेलल ड्रॉ करेंगे एक दूसरे एक्सिस के, तो ऑटोमेटिक ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कट किया जाएगा। हमें इसी से मतलब है और टू एच हमेशा यूज़ करना है अभी स्टार्टिंग पीरियड में, और फिर हम लोग एच बी से डार्क कर लेंगे लास्ट, लास्ट में, कि मान लो कहीं पे कोई गलती हुई होगा तो बीच में हम लोग सुधार कर सकते हैं। अब आइए, ये आपका, उम, बेस तैयार हो गया, यानी कि कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल प्लेन में हम प्लान ड्रॉ कर चुके हैं। अब क्या देना है, तो ये लेंथ हम मिल चुका है, विड्थ मिल चुका है, हाइट देना है। तो हाइट कितना है, तो हाइट थर्टी है। तो सभी कॉर्नर पे जाएंगे और थर्टी का वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे। तो सभी कॉर्नर पे चलिए और थर्टी का वर्टिकल लाइन हम ड्रॉ कर दिए, है ना। अब एक ही एग्जैक्ट लेंथ लेना है थर्टी का, ऑटोमेटिक वो सारा अपनी जगह पे चला जाएगा, वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना है। <clears throat> अब क्या है कि सभी लाइन को जब हम लोग ड्रॉ कर दिए तब ऊपर में जो भी कॉर्नर है इसको सबको आंख बंद करके स्केल लीजिए और मिला दीजिए, तो जैसा बेस था वैसे टॉप बन के ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो हम भी करते हैं, ये लाइन को मिलाएं, दूसरा को मिलाएं, फिर ये कंप्लीट लाइन को हम लोग मिला दिए। <clears throat> ये इस बार Isometric व्यू बन के आ गया, लेकिन इस फिगर के अकॉर्डिंग आया, ठीक है। तो ये आप, क्योंकि इसमें हाइट चेंज हुआ है, उसमें हाइट टेन था इसलिए उस ढंग का फिगर दिख रहा था, इसमें हाइट क्या आया थर्टी आया, इसलिए इसका थिकनेस बढ़ गया, ठीक है। तो वो जैसा आपका ऑर्थोग्राफिक projection होगा उसी ढंग से हम लोग ड्राइंग को ड्रॉ करेंगे। फिर इसमें अब आएंगे एच बी पेंसिल का यूज़ करेंगे, यानी कि डार्क करेंगे मेन एज जो आपको दिख रहा है। तो सबसे पहले फेस की बात करो तो ये फेस दिख रहा है, ये फेस दिख रहा है और ये फेस दिख रहा है। अब तीनों फेस दिख रहा है तो इसका भी चारों एज दिख रहा होगा, है ना। इस फेस का भी चारों एज दिख रहा है और साथ ही साथ इस बड़ा वाला फेस का भी चारों एज दिख रहा है। तो बस यही चारों एज को ड्रॉ कर देना है, यानी कि एच बी से, तो आपका ऑटोमेटिक एग्जैक्ट डायमेंशन के साथ बन के तैयार हो जाएगा Isometric व्यू। अब ये हो गया, तो हम डार्क स्टार्ट करते हैं टॉप व्यू से, यानी कि टॉप सरफेस से। तो यहाँ पे हम लोग फर्स्ट टॉप सरफेस को डार्क कर दिए। अब क्या है कि फ्रंट से जब हम लोग देखेंगे तो ये एज दिखेगा, ये एज दिखेगा और ये एज दिखेगा। ये बैक वाला एज नहीं दिख पाएगा क्योंकि ये फ्रंट वाला जो ये वाला सरफेस है ये पूरा ढक लेगा। तो जब ढक लेगा तो ये बैक वाला सरफेस नहीं दिख पाएगा, इसीलिए हम इसको टू एच से ही छोड़ देंगे। तो ये तीनों एज को हम लोग डार्क करेंगे, तो ये तीनों एज हम डार्क कर लेंगे एच बी पेंसिल से। तो यहाँ पे एच बी पेंसिल लगाएंगे और यहाँ पे हम लोग, अ, कंटिन्यूअस थिक लाइन ड्रॉ कर देंगे जो एच बी से हम लोग ड्रॉ करते हैं। उसके बाद अब ये फेस पूरा दिख रहा था, that means ये भी एज दिख रहा होगा, ये भी एज दिख रहा होगा। तो इस ढंग से हम लोग इसको भी ड्रॉ कर देंगे एच बी पेंसिल से। अब देखिए ये वाला एज नहीं दिखेगा, ये वाला एज नहीं दिखेगा, ये वाला एज नहीं दिखेगा, क्योंकि ये बैक साइड में चला जाएगा। ये वाला वाल देखिए, अगर हम पहले वाल दिख जाएगा तो पीछे वाला एज दिख नहीं पाएगा, इसीलिए ये वाले एज को हम लोग डार्क नहीं किए तीनों एज को। तो ऐसा नहीं है कि वो एज नहीं है, एक्चुअल में वो एज है, लेकिन हम डार्क उसी लाइन को करते हैं जो हमें फ्रंट से दिख पाता है। तो जो लाइन हमें दिख रहा था उसको हम डार्क कर दिए और जो नहीं दिख पा रहा था उसको टू एच से छोड़ देंगे, या आप वहाँ पे, अ, डैश थिक लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो वो उतना हमें नहीं करने की ज़रूरत है, बस हम यह करें, जितना हम कह रहे हैं उतना कर लेंगे, या आपको और ज़्यादा करने की ज़रूरत है तो डैश थिक लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं। हम इसीलिए बोल रहे हैं नहीं करने के लिए क्योंकि मान लीजिए अभी तो कर रहे हैं, लेकिन जो जब लार्ज फिगर आएगा, थोड़ा एडवांस में हम लोग जाएंगे, एडवांस प्रॉब्लम में अच्छे प्रॉब्लम करेंगे, तो वहाँ पे, आ, आ, कुछ लाइन छूटने का डर रहता है। एग्जैक्ट ड्रॉ करोगे अगर तो नहीं छूटेगा, लेकिन, आ, मे भी छूटने का डर बना रहता है, इसीलिए हम लोग सिर्फ इतना ही करके छोड़ दिया करेंगे। हाँ, अगर आपको करना है तो कर सकते हैं, अगर ज़्यादा प्रैक्टिस हो गया तो हम आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, डायमेंशनिंग इसको कर देते हैं। अब ये डायमेंशनिंग जैसे हम कर रहे हैं एग्जैक्ट इसी ढंग से डायमेंशनिंग करना है। आपको डायमेंशनिंग कैसे किया जाता है ये सारा प्रोसेस हम लोग बता चुके हैं, इसलिए जो डायमेंशनिंग का वी-, अ, जो वीडियो नहीं देखे हैं तो वो जाके डायमेंशनिंग का देख लें, है ना। तो इसमें अगर अपलोड नहीं है तो हम बाद में अपलोड कर देंगे, वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हैं। तो आज के लेक्चर में इतना ही। जय हिंद।